वर्ड हमारा क्या है? एनोनिमस। एनोनिमस का मतलब होता है गुमनाम हो जाना। इसका Synonyms की बात करें तो नेमलेस जो है इसका Synonyms बनता है। नेक्स्ट वर्ड हमारा क्या है? एंटागोनिज्म। एंटागोनिज्म का मतलब होता है प्रतिरोध करना, किसी चीज़ का विरोध करना, उसको हम लोग एंटागोनिज्म कहते हैं। इसका सिनोनिम जो है एंटीपैथी होता है। नेक्स्ट वर्ड हमारा क्या है? एंटीडोट। एंटीडोट का मतलब होता है विषहरण करना, उसको हम लोग एंटीडोट कहते हैं। इसका सिनोनिम जो है रेमेडी हो जाएगा। अगला वर्ड हमारा है एंटीथेसिस। एंटीथेसिस का मतलब होता है विरोध करना, उसको हम लोग एंटीथेसिस कहते हैं। इसका सिनोनिम जो है कंट्रास्ट हो जाएगा। वर्ड देखिए क्या है? एंटीपैथी। एंटीपैथी का मतलब होता है अनिच्छा करना, किसी चीज़ से घृणा करना, उसको हम लोग एंटीपैथी कहते हैं। इसका सिनोनिम जो है एवर्जन हो जाएगा, हॉस्टिलिटी होता है। ये सब इसके important synonyms बनते हैं। नेक्स्ट वर्ड हमारा क्या है? एनजाइटी। एनजाइटी का मतलब होता है चिंता करना। इसका सिनोनिम जो है डिस्ट्रेस होता है। वर्ड क्या है? एपैथी। एपैथी का मतलब होता है उदासीनता होना, उसको हम लोग एपैथी कहते हैं। इसका सिनोनिम जो है इनडिफरेंस होता है और हमारा अनकर्षण हो जाएगा। ये सब इसके Synonyms बनते हैं। अगला वर्ड हमारा क्या है? एपेक्स। एपेक्स का मतलब होता है चोटी पर होना, शिखर पर होना, उसको हम लोग एपेक्स कहते हैं। इसका सिनोनिम जो है क्रेस्ट हो जाएगा और हम लोग क्लाइमेक्स कह सकते हैं, टॉप कह सकते हैं। ये सब इसके Synonyms बनेंगे। वर्ड क्या है? एपलम्ब। एपलम्ब का मतलब होता है आत्मविश्वास करना, उसको हम लोग जो है एपलम्ब कहते हैं। इसका सिनोनिम जो है इंश्योरेंस हो जाएगा। नेक्स्ट वर्ड हमारा क्या है? एपोक्रिफल। एपोक्रिफल का मतलब होता है अप्रमाणिक, जो झूठा हो, नकली हो, उसको हम लोग एपोक्रिफल कहते हैं। इसका Synonyms क्या हो जाएगा? डाउटफुल हो जाएगा, फॉल्स कह सकते हैं। ये सब इसके Synonyms बनेंगे। वर्ड क्या है? अपोगी। अपोगी का मतलब होता है पराकाष्ठा होना। इसका सिनोनिम जो है क्लाइमेक्स कह सकते हैं, अपेक्स कह सकते हैं, टॉप कह सकते हैं। ये सब इसके important synonyms बनते हैं। अगला वर्ड देखिए क्या है? अपेलिंग। अपेलिंग का मतलब होता है घटिया, जो कैसा हो, ऑफुल टाइप का हो, टेरिबल टाइप का हो, उसको हम लोग जो है अपेलिंग कहते हैं। वर्ड हमारा क्या है? अपेरेंट। अपेरेंट का मतलब होता है अवास्तविक, जो कैसा हो, वास्तविक हो, अवास्तविक हो, उसको हम लोग अपेरेंट कहते हैं। इसका सिनोनिम जो है डिस्टिंक्ट होता है। नेक्स्ट वर्ड हमारा क्या है? अपीलिंग। अपीलिंग का मतलब होता है चिंताकर्षण, जो चिंता के लायक हो उसको हम लोग क्या कहते हैं? अपीलिंग कहते हैं। इसका सिनोनिम जो है टेम्पटिंग हो जाएगा।
वर्ड क्या है? अपीज। अपीज का मतलब होता है शांत करना। इसका सिनोनिम जो है अस्वेज हो जाएगा, अले हो जाएगा, मिटिगेट कह सकते हैं, पैसिफाई कह सकते हैं। ये सब इसके इंपॉर्टेंट Synonyms बनते हैं। वर्ड हमारा क्या है? एप्लॉड। एप्लॉड का मतलब होता है किसी की सराहना करना, प्रशंसा करना किसी का, उसको हम लोग एप्लॉड कहते हैं। इसका सिनोनिम जो है चीयर हो जाएगा, प्रेज हो जाएगा। ये सब इसके इंपॉर्टेंट Synonyms होंगे। वर्ड क्या है? अपोजिट। अपोजिट का मतलब होता है उचित होना, उसको हम लोग अपोजिट कहते हैं। इसका सिनोनिम जो है पर्टिनेंट हो जाएगा। नेक्स्ट वर्ड देखिए क्या है? अप्रिशिएट। अप्रिशिएट का मतलब होता है किसी की प्रशंसा करना, उसको हम लोग अप्रिशिएट कहते हैं। इसका सिनोनिम जो है वैल्यू हो जाएगा। वर्ड हमारा क्या है? एप्रीहेंशन। एप्रीहेंशन का मतलब होता है अनुभव गिरफ्तारी होना, उसको हम लोग एप्रीहेंशन कहते हैं। इसका सिनोनिम जो है ड्रेड हो जाएगा। नेक्स्ट वर्ड हमारा क्या है? अप्रेंटाइज। अप्रेंटाइज का मतलब होता है शिशु कछु, यानी जो कैसा हो लर्नर टाइप का हो, उसको हम लोग अप्रेंटाइज कहते हैं। इसका सिनोनिम जो है लर्नर हो जाएगा। वर्ड क्या है? एप्राइज। एप्राइज का मतलब होता है जताना, उसको हम लोग एप्राइज कहते हैं। इसका सिनोनिम जो है एक्विंट होता है। वर्ड क्या है? एप्रोबेशन। एप्रोबेशन का मतलब होता है अनुमोदन करना, उसको हम लोग एप्रोबेशन कहते हैं। इसका सिनोनिम जो है कंसेंट होता है। नेक्स्ट वर्ड देखिए क्या है? अप्रूव। अप्रूव का मतलब होता है सहमति देना किसी को, उसको हम लोग अप्रूव कहते हैं। इसका सिनोनिम जो है एक्सेप्ट हो जाएगा। अगला वर्ड हमारा है एप्ट। एप्ट का मतलब होता है हाजिर जवाबी करना, उसको हम लोग एप्ट कहते हैं। इसका सिनोनिम जो है अप्रोप्रिएट होता है। वर्ड देखिए क्या है? एक्वाइवर। एक्वाइवर का मतलब होता है कांपना, थरथराना, उसको हम लोग क्या कहते हैं? एक्वाइवर कहते हैं। इसका सिनोनिम जो है क्वैकी होगा। वर्ड नेक्स्ट वर्ड देखिए क्या है? आर्बिट्री। आर्बिट्री का मतलब होता है स्वैच्छिक, जो अचानक से हो जाए उसको हम लोग आर्बिट्री कहते हैं। इसका सिनोनिम जो है रैंडम हो जाएगा। वर्ड हमारा है आर्केन। आर्केन का मतलब होता है गुप्त होना, कोई रहस्य होना, उसको हम लोग आर्केन कहते हैं। इसका सिनोनिम जो है एक्सोटेरिक होता है। नेक्स्ट वर्ड हमारा क्या है? आर्के। आर्केरिक। आर्केरिक का मतलब होता है जो आग होता है, जो पुराना होता है, उसको हम लोग आर्केरिक कहते हैं। इसका सिनोनिम जो है एंशिएंट हो जाएगा। वर्ड देखिए क्या है? अर्डेंट। अर्डेंट का मतलब होता है उत्कल, जो बहुत ही उत्कल टाइप का हो उसको हम लोग अर्डेंट कहते हैं। इसका सिनोनिम जो है फर्वेंट होता है। नेक्स्ट वर्ड हमारा है आर्डोर। आर्डोर का मतलब होता है उत्साह होना, बहुत उत्साहित टाइप का होना, उसको हम लोग आर्डोर कहते हैं। इसका सिनोनिम जो है फर्वर होता है।
वर्ड हमारा है आर्डुअस। आर्डुअस का मतलब होता है कठिन, मेहनती, उसको हम लोग आर्डुअस कहते हैं। इसका सिनोनिम जो है लेबोरियस हो जाएगा। वर्ड क्या है? एरिड। एरिड को हम लोग दत्त चित्र कहते हैं या सूखा कहते हैं, ड्राई कहते हैं, उसको हम लोग एरिड कहते हैं। नेक्स्ट वर्ड हमारा है एरोगेंस। एरोगेंस का मतलब होता है घमंड, जो हॉटी हो उसको हम लोग क्या कहते हैं? एरोगेंस कहते हैं। इसका सिनोनिम जो है हॉटीनेस हो जाएगा। अगला वर्ड हमारा है आर्टिकुलेट। आर्टिकुलेट का मतलब होता है संधियुक्त, जो एलिक्वेंट हो उसको हम लोग आर्टिकुलेट कहते हैं। नेक्स्ट वर्ड हमारा है आर्टिफिशियल। आर्टिफिशियल का मतलब होता है कृत्रिम, जो चीज़ कृत्रिम होती है, बनावटी होती है, उसको हम लोग आर्टिफिशियल कहते हैं। इसका सिनोनिम जो है सिंथेटिक हो जाएगा। अगला वर्ड हमारा है एश एस्केंड। एसेंड मतलब होता है चढ़ाना, किसी चीज़ को राइज करना, बढ़ाना, उसको हम लोग एसेंड कहते हैं। नेक्स्ट वर्ड देखिए क्या है, एस्पेरिटी। एस्पेरिटी का मतलब होता है रूखापन होना, उसको हम लोग एस्पेरिटी कहते हैं। इसका सिनोनिम जो है सेवेरिटी होगा। नेक्स्ट वर्ड हमारा है एस्पर्जन। एस्पर्जन का मतलब होता है अपवाद होना, उसको हम लोग एस्पर्जन कहते हैं। इसका सिनोनिम जो है स्लैंडर होता है। वर्ड हमारा है एसेंट। एसेंट का मतलब होता है अंगीकार होना और इसका synonyms क्या होता है? कॉन्शेंट इसका synonyms बनता है। अगला वर्ड देखिए क्या है, एशर्ट। एशर्ट का मतलब होता है अधिकार जताना किसी पर, उसको हम लोग एशर्ट कहते हैं। इसका synonyms क्या हो जाएगा? अफिर्म हो जाएगा। नेक्स्ट वर्ड हमारा क्या है? एसिडुअस। एसिडुअस का मतलब होता है परिश्रमी, मेहनती जो होता है उसको हम लोग एसिडुअस कहते हैं। इसका सिनोनिम जो है डिलीजेंट हो जाएगा, लेबोरियस कहेंगे, हार्ड वर्किंग कहते हैं। ये सब इसके important synonyms बनते हैं। नेक्स्ट वर्ड हमारा क्या है? एसिमिलेट। एसिमिलेट का मतलब होता है श्रदिश होना किसी चीज़ का, यानी कंफर्म हो जाना, उसको हम लोग एसिमिलेट कहते हैं। इसका synonyms क्या हो जाएगा? कंफर्म हो जाएगा। नेक्स्ट वर्ड क्या है? असिस्ट। असिस्ट का मतलब होता है सहायता करना किसी की, उसको हम लोग असिस्ट कहते हैं। इसका सिनोनिम जो है हेल्प हो जाता है। अगला वर्ड हमारा क्या है? अस्वैज। अस्वैज का मतलब होता है किसी चीज़ का कम होना, हल्का करना, बुझाना किसी चीज़ को, उसको हम लोग अस्वैज कहते हैं। इसका सिनोनिम जो है अपीस होता है, शूथ होता है, काम होता है, मिटिगेट कहते हैं, अले कहते हैं, डिमिनिश कहते हैं, ड्विंडल कहते हैं, सबसाइड कहते हैं। ये सब जो है इसके important synonyms बनते हैं। अगला वर्ड देखिए क्या है, इंश्योरेंस। इंश्योरेंस का मतलब होता है आश्वासन देना किसी चीज़ का, गारंटी देना किसी चीज़ का, उसको हम लोग इंश्योरेंस जो है कहते हैं। इसका सिनोनिम जो है गारंटी हो जाएगा।
नेक्स्ट वर्ड देखिए क्या है, एस्टोनिशिंग। एस्टोनिशिंग का मतलब होता है आश्चर्यजनक होना, परप्लेक्स्ड हो जाना, एक्सप्लेंडेड होना, उसको हम लोग क्या कहते हैं, एस्टोनिशिंग कहते हैं। इसका सिनोनिम जो है सरप्राइजिंग हो जाएगा। नेक्स्ट वर्ड हमारा क्या है, एस्टर्निंग। एस्टर्निंग का मतलब होता है विस्मयकारी जो होता है उसको हम लोग एस्टर्निंग कहते हैं। इसका सिनोनिम जो है एस्टोनिशिंग हो जाएगा। नेक्स्ट वर्ड देखिए क्या है, एट्रोसियस। एट्रोसियस का मतलब होता है जो दुष्ट टाइप का होता है, उपद्रवी होता है, उसको हम लोग जो है एस्टोनिशियस एस्ट्रोसियस कहते हैं। एट्रोसियस का मतलब क्या होता है, उपद्रव करने वाला, उसको हम लोग जो है एट्रोसियस कहते हैं। इसका सिनोनिम जो है विक्ड हो जाएगा, टेरिबल हो जाएगा। ये सब इसके इंपॉर्टेंट Synonyms बनेंगे। नेक्स्ट वर्ड हमारा क्या है, एस्ट्यूट। एस्ट्यूट का मतलब होता है जो कपटी हो, चतुर हो, सयाना हो, उसको हम लोग जो है एस्ट्यूट कहते हैं। इसका सिनोनिम जो है परसेप्टिव होता है, कनिंग होता है, श्रूड होता है। ये सब इसके इंपॉर्टेंट Synonyms बनते हैं। अगला वर्ड देखिए क्या है, अटोन। अटोन का मतलब होता है ना प्रायश्चित करना, संतुष्टि करना, पश्चाताप करना, अफसोस करना, उसको हम लोग अटोन कहते हैं। सिनोनिम जो है रेड्रेस होता है।